सभी भक्तों को राधे राधे। गाइस आज मैं आपको कुछ नए तरीके से pagri बनाना और ड्रेस बनाना बताऊंगी। बहुत ही इजी और आसान तरीका। रक्षाबंधन में हम ये ड्रेस पहनाएंगे बाल गोपाल जी को। तो गाइस यहाँ पे मैंने वन नंबर के कान्हा जी लिए हैं। तो ये ड्रेस हम जीरो वन टू को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। और पहनाना भी बहुत ही इजी है गाइस। मैंने और भी बहुत सारे Laddu Gopalji के ड्रेस के, ज्वेलरी के वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए गाइस कैसे लग रहे हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ज़्यादा पसंद आया हो तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तो देखिए गाइस कितना बढ़िया लुक आ रहा है। तो आप भी janmashtami, रक्षाबंधन में इस तरह के ड्रेस पहना सकते हैं। और बनाना भी बहुत ही इजी तरीका मैंने पूरे वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बाय नाप लेकर बताया है। तो चलिए बिना समय गवाए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्रॉकेट का कपड़ा लिया है। इनके साथ हम कॉटन के अस्तर का यूज़ करेंगे ताकि ये कपड़ा बाल गोपाल जी को चुभे नहीं। और ये कपड़ा धागा धागा होता है तो हम इसकी पूरी कवर सिलाई करेंगे ताकि हमारा ड्रेस भी ख़राब ना हो सके और इसको हम वॉश भी कर सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है। तो सीधा भाग मैंने स्ट्रिप का ऊपर की तरफ रखा है। अभी आपको नाप दिखा देती हूँ कि मैंने कितनी लंबी स्ट्रिप ली है। बस सिंपल मैंने यहाँ पे रिबन का यूज़ किया है। ये गोल्डन रिबन है, बाज़ार में एक मीटर की रुपये की मिलती है गाइस, एक रुपये की मीटर मिलती है। और रिबन के बीच में ही मैंने कपड़ा रख के स्टिच कर लिया है ताकि मुझे कपड़े को मोड़ना ना पड़े। और ऊपर की तरफ भी हम इस तरह से टीस लगा देंगे ताकि बीच में कोई झोल ना पड़े। अब हम पहले स्ट्रिप को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और ऊपर जो अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। तो ये हमारी स्ट्रिप बनके रेडी है। तो देखिए कितना बढ़िया लुक आ रहा है, कुछ भी नहीं करना है गाइस। तो इसकी मैंने लंबाई ली है थर्टी फाइव इंचेस और चौड़ाई इसकी थ्री इंचेस है। घेरा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। मेरे पास जितनी स्ट्रिप लंबी थी उतनी मैंने ले ली है गाइस।
अब हम दोनों किनारों पर इसी तरह से टीच कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी टीच हो गई है। अब हम डेढ़ डेढ़ इंच के इस तरह से मार्क कर लीजिए, अगर आपको प्लेट्स लेने में दिक्कत होती है तो। तो कुछ इस तरह से हमें उंगलियों की मदद से कपड़े को मोड़ना है धीरे धीरे और सारी प्लेट्स हमें नज़दीक नज़दीक रखनी है। प्लेट्स हमें Laddu Gopalji के कमर के हिसाब से बनानी है। अगर वो भी समझ में ना आए तो बीच बीच में आप नाप कर लीजिए ताकि आपको प्लेट्स लेने में आसानी रहे और हमारा ये प्यारा सा ड्रेस बनके रेडी हो जाएगा इस। तो देखिए गाइस, कुछ इस तरह से धीरे धीरे हम पूरी स्ट्रिप की प्लेट्स ले लेंगे। गाइस मैंने पूजा पाठ की रुई की बाती के भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब ऊपर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना उसको हम कट कर लेंगे ताकि नेफे की फिनिशिंग अच्छी आए। तो यहाँ पे मैंने कमर की लंबाई सिक्स इंच रखी है। अब हम इसको पलट लेंगे और यहाँ पे नेफा बनाएंगे। तो मैंने टू इंचेस चौड़ा एक स्ट्रिप ली है और स्ट्रिप की लंबाई नाइन इंचेस है। तो कुछ इस तरह से सिंगल फोल्ड किया है और किनारे पे हमें ये स्ट्रिप को टीच करके अटैच करना है। एक्स्ट्रा मैंने कट कर लिया है। तो देखिए बहुत ही इजी और आसान तरीका है। अब मैंने सीधा कर लिया है, बीच में हम डोरी डालेंगे। ये डोरी रुपये की मीटर मिलती है गाइस, और हम दो से तीन ड्रेस में ये डोरी डाल सकते हैं गाइस। तो देखिए बहुत ही इजी तरीके से हमारा घेरा बनके रेडी है और पूरी कवर सिलाई मैंने की है। अब हम बनाएंगे चोली। तो इसकी लंबाई है तेरह इंच और चौड़ाई इसकी टू इंच है। बस सिंपल हमें एक सिंगल इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पे रिबन को अटैच करना है। बहुत ही इजी तरीका है गाइस। तो हमें रिबन के बीच में ही स्ट्रिप के कपड़े को रखना है और फिर टीच कर लेना है। तो सिंपल हमने दो ही टीच करेंगे तो हमारी चोली बनके रेडी हो जाएगी गाइस। बस दोनों किनारों को मिलाकर यहाँ पे हम टू इंचेस तक टीच कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे मैंने टू इंच टिच किया है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो ये हमारी प्यारी सी चोली बन के रेडी है। घेरे को सेंटर निकालेंगे और यहाँ पे टीच करके अच्छी तरह से सेट करने के बाद टीच करेंगे। तो ये हमारा प्यारा सा ड्रेस बन के रेडी है गाइस। कुछ भी दिक्कत नहीं हुई है बनाने में और पाँच मिनट में हमारा ड्रेस बन के रेडी हो जाता है। यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप ली है, एक्स्ट्रा कट कर लिया है। इसकी लंबाई है साढ़े दस इंच और चौड़ाई इसकी टू इंच से। हल्का सा मैंने काट लिया, इसकी हम कलगी बनाएंगे। और यहाँ पे जैसे हमने चोली में रिबन टीच करके अटैच किए ना, वैसे ही हम पगड़ी में भी करेंगे। तो देखिए गाइस, ये हमारी पगड़ी का बेस बन के रेडी है। इस तरह से मोड़ना है, एक उंगली का नाप लेना है। इस तरह से नाप लेने में समझ में ना आए तो आप बाल गोपाल जी के सिर का नाप ले लीजिए। तो देखिए एक ही मिनट में हमारी ये पगड़ी बन के रेडी हो जाएगी गाइस। तो ये हमारा बेस बन के रेडी है। अब हम कलगी बनाएंगे। तो बहुत ही इजी तरीका है, बस सिंपल हमें ऊपर लेस को अटैच करना है। तो देखिए हमारी टीच हो गई है। एक्स्ट्रा कट कर लेंगे और उंगलियों की मदद से छोटी-छोटी प्लेट्स बनाएंगे और अच्छी तरह से दबा देंगे। तो कितनी प्यारी सी कलगी हमारी बन के रेडी हो गई है। अब हम सुई और धागे की मदद से यहाँ पे नॉट लगा देंगे अच्छी तरह से सेट करने के बाद। तो गाइस मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। राधे राधे, हरे कृष्णा।